की बहुत सारे एनिअल्स को इंक्लूड किया गया है और जितने प्रकार के एनिमल हैं वो सभी कैसे हैं? Multicellular Eukaryotic Animals Multicellular Eukaryotic Animals का मतलब है कि इनकी जो सेल है वो कई सेल्स के इस्तरों के द्वारा बनी हुई है और Eukaryotic है इसको अपने हम इस Ned आई से देख पा रहे हैं और आपको पता है कि एनिमल किंडम के अंतरगत एक फादर थे जिसको फादर आप जुलोजी कहते हैं वो थे Arise Totale जिनको बेटा हम फादर आप जुलोजी के नाम से जानते हैं और इन्होंने ये बताया था कि इस संसार में जितने प्रकार के एनिमल हैं वो mostly कैसे हैं यू कैरियोटिक है और मल्टी सेलूलर हैं तो अगर इसका हम करेक्टरिस्टिक फीचर्स की बाग करें तो सबसे पहला जो करेक्टरिस्टिक फीचर्स है मल्टी सेलूलर मल्टी सेलूलर यू कैरियोट्स मल्टी सेलूलर यू कैरियोट्स को इसमें इंकलूड किया गया है और आपको पता जितने प्रकार के मल्टी सेलूलर यू कैरियोट्स हैं इनमें किसी प्रकार की कोई सेल बॉल नहीं पाई जाती लेकिन क्या है, cell membrane बेटा present होती है, तो आप यह देखिए, लिखा हुआ है, no cell wall, but cell membrane is present. आप देख रहे हैं कि इसमें किसी प्रकार का कोई cell wall का इस्तर नहीं है, लेकिल cell membrane बेटा present है, वही cell membrane जो हमारी protein और lipid से मिलकर बनी होती है, तो no cell wall, but cell membrane is present. इसके अलावा आप अगर animal के characteristic features को देखें, तो इसमें जो central vacule है, वो भी absent होता है. Central vacule are absent. Central vacule absent होता है, और जो मुख चीज़ है, this is the active locomotion. जितने animal आप देख रहे हो, यह multi-cellular eukaryotes हैं, और इसमें क्या है, active locomotion है, इसका मतलब है कि वो एक जिगह से दूसरे जिगह पे जा रहा है. उसमें locomotion की क्रिया चल रही है, तो इसको हम बोलते है active locomotion. और आपको अगर हम बताएं, तो इसमें जो nutrition है, this is the heterotropic mode of nutrition. हिट्रोट्रोपिक mode of nutrition, इसका मतलब है जो portion की विधी है, वो क्या है, depend है, वो other animals के उपर depend है, उसको बोलते हैं विशम पोसी. तो heterotropic mode आप इसमें nutrition है, जितने भी animal है. इसके बाद अगर आप देखें, nervous system, excretory system, and sense organ, are well developed. हम अगर बेटा देखें, तो जितने भी animal है, इसमें nervous system, excretory system, और जो sense organ है, या sensory system है, वो कैसा है, well developed है इसमें. nervous system भी आप देखेंगे, आप sensory organ भी इसमें लगे हुए है, इसके अलाबा, excretory system भी well developed है, और जो external stimuli आ रही है, वो quick response, इसका मतलब है, कि जितनी भी external stimuli आती है, environment से, उसके परत, इसका क्या है, quick response है, तो, quick response, for external stimuli, वातावर्ण से, जो भी उद्दीपन आ रहा है, जो भी stimuli आ रही है, उसके परत, इसका क्या है, quick response है, इसलिए बोलते है, quick response for external stimuli, और बेटा, हम आपको बता दें, कि इसमें जो reproduction की process है, बोथ is sexual and sexual, reproduction is both asexual and sexual, बहुत सारे ऐसे भी आप दान-cordate देखते हैं, या बहुत higher जो animals हैं, उनको देखते हैं, तो उनमें क्या है, sexual reproduction ज़्यादा पाया जा रहा है, कुछ ऐसे भी animal है, जिनमें ए sexual भी होता है, लेकिन अगर हम chordate की बात करें, या हम higher animals की बात करें, तो उसमें भी क्या है, sexual reproduction हो रहा है, और sexual reproduction में आपको पता है, कि इसमें क्या है, gametes involved होते हैं, दो gametes एक साथ मिलते हैं, और मिलने के बाद fertilization की process होती है, और जाइगोट का निर्माण होता है, और जब जाइगोट का निर्माण होगा, तो आपको पता है कि animals में जो development है, वो दो method से होता है, एक indirect प्रकार का development, एक direct प्रकार का development, बिटा indirect development वो development होता है, जिनमें egg से पहले larva बनता है, और वो larva आगे चलके adult मनाता है, ऐसे development को indirect प्रकार का development कहते हैं, लेकिन जो direct development होता है, उसमें किसी प्रकार का कोई larva लिष्टेस नहीं पाई जाती, जो केवल egg है, वही egg आगे चलकर किस में बदल जाता है, यंगवंस में बदल जाता है, एग की hatching होती है, और hatching के द्वारा वो पूरा जाके यंगवंस में बदल जा रहा है, यंगवंस को बना रहा, तो ऐसे development को हम direct development कहते हैं, तो दो प्रकार का development भी इसी animals में होता है, अब चुकि आपको पता है, कि ये भी जो भी animal kingdom में आ रहे हैं ये animal, उसमें जो हमारे father थे, वो father थे, father आप जोलोजी, वो क्या थे बिटा, father आप जोलोजी, father आप जोलोजी या father आप बाइलोजी भी कहते हैं, और वो क्या है, एराइस टॉटिल, जिनको हम जंत विज्ञान या प्राणी विज्ञान का पिता कहते हैं, वो father आप एराइस टॉटिल हैं, इसको इनी के base पे इन्होंने animal kingdom बताया था, कि इतने प्रकार के animals पाई जाते हैं, और जो भी animal हैं, उसके ये characteristic features हैं, अब आपको ये पता है, कि जितने भी animal kingdom में animals आ रहे हैं, उनमें जो body organization है, या level आप body organization है, वो किस प्रकार से होता है, आपको बेटा पता है कि बहुत सारा body organization का जो level है, उनमें एक proto-plasmic level है, एक cellular level है, एक tissue level है, एक organ level है, और organ great level है, तो इस प्रकार से अगर हम देखें, तो ये आप देख रहे हैं, कि जो level आप body organization है, ये लेवल आप body organization है, ये लेवल आप body organization की हम बात करें, तो सबसे पहला हमारा जो body organization का लेवल है, वो क्या ऐसा है बेटा, प्रोटो-plasmic level, वो लेवल है हमारा, प्रोटो-plasmic level, प्रोटो-plasmic level और आपको पता है कि ये जो प्रोटो-plasmic level है, इसका जो best example है, वो क्या है, प्रोटो-जोवन्स है, आपको पता है कि इसका जो example है, वो क्या है, प्रोटो-जोवन्स, क्योंकि आपको बता ही है, जो प्रोटो-जोवन्स है, वो कैसे है, ए-cellular है, और ए-cellular के आधार पे इसमें जो भी activities है, वो perform हो रही है, इसलिए उसको बोलें, प्रोटो-plasmic level, अब अगर हम देखे, ये प्रोटो-plasmic level के बाद, जो दूसरा body organization है, वो है बिटा, cellular level, cellular level, और इसका जो main example होता है, वो example है, sponge, जितने भी बिटा, sponges हैं, उनमें body organization कैसा होता है, वो cellular level का होता है, body organization, इसके बाद, अगला अगर हम बाद करें, tissue level, tissue level, और tissue level आप body organization, इसका मतलब है, कि बहुत सारे ऐसे animal है, जो जिनकी body इस्तिरित है, वो tissue के form भी इस्तिरित है, और इसमें जो mok example आपने रखा है, sylent reta, या nideria भी बोलते हैं, और इस tissue level के बाद, अगला आता है organ level, और organ level आप body organization के बाद करें, तो platy helminthes और या other जितने भी फाइला है, इसके example क्या है, platy helminthes, platy helminthes या other जितने भी फाइला है, उनमें body organization कैसा है, organ level है, और organ level के बाद, आता है organ system level, organ system level, अब आपको पता है कि यह organ system level का मतलब है, कि जितने higher animals हैं, और higher animals में, जैसे any leader है, molesta है, caudata है, यह जितने भी animal हैं, यह सब कैसे हैं, organ system level अब body organization है, इसका मनलब body के अंदर जो organ है, वो organ लगे हुए हैं, well developed organ लगे हुए हैं, तो इस प्रकार से आप देख रहे हो, कि इनका जो body organization है, वो protoplasmic level का है, cellular level का है, tissue level का है, organ level का है, और organ grade level का body organization है, अब बेटा, एक चीज़ तो हम लोग को पता चल गई कि organization की, इसके बाद अगर हम बात करें, कि आखिर इनके symmetry कैसी होती है, आपको पता है कि symmetry का मतलब होता है, summit, और symmetry तीन प्रकार की होती है, एक होती है asymmetry, asymmetrical, animal, दूसरा होता है symmetrical animal, और तीसरा होता है, bilaterally symmetrical, bilaterally symmetrical, इसका मतलब है asymmetry, symmetry और bilateral symmetry, asymmetry का मतलब यह है कि इसमें जो example है, वो sponge आता है, इसका मतलब है, sponge को हम किसी भी सम्मिट से, हम किसी भी symmetry से उसको अलग bifurcate नहीं कर सकते, इसलिए उसको हम कहते हैं asymmetrical, असम्मिट है वो, उसको किसी प्रकार से हम अलग-अलग divide नहीं कर पाएंगे, तो उसको बोलते हैं asymmetrical, और इसका बेटा example है sponges, इसके बाद अगर हम symmetry में देखें, तो symmetry का मतलब है, कि जैसे मान लो, ये एक animal है इस प्रकार से, ये एक animal है इस प्रकार से, इसको किसी भी भाग से हम काटें, तो वो दो parts में बटेगा, अचाए इधर से काटें, तो भी दो parts इधर से काटेंगे, तो भी दो parts, इधर से काटें, तो भी दो parts, इसको क्या बोलते हैं, हमारा symmetrical, है न, तो अब ये तो symmetrical हो गया, दूसरा होता है, ये मुक रूप से क्या है, symmetrical, और कैसा symmetrical है, ये है आपका readily symmetrical, ये कैसा है, readily symmetrical इसको बोलते है readily symmetrical तो यहाँ पर asymmetrical और यहाँ आप लिख सकते है radial symmetrical यह क्या है radial symmetrical है किसी भी भाग से अगर हम काटे तो यह क्या है दो भागों में ही यह divide होगा बिटा तो इसको बोलते है readily symmetrical अब तीसरा होता है bilateral symmetrical bilateral symmetrical जैसे कर हम orthoports की बात करें हम orthoports की बात करें और इसको हम यह देख रहे हैं कि यह मानलीजे यहाँ पर यह एक animal की body है तो bilateral symmetrical का मतलब यह है कि अगर हम यहाँ से इसको cut करें तो यह दो parts में ही अलग होगा यह दो parts में दोनों parts equal half से अलग हो जाएंगे इसको बोलते हैं bilateral symmetrical या bilateral symmetry भी बोलते हैं तो अगर हम यह देख रहे हैं कि radial symmetrical में जैसे हम देखते हैं radial symmetrical में हमारा cylinder eta है यह तीनो फोरा है यह radially symmetrical का बेटा example है तो cylinder eta यह तीनो फोरा को अगर किसी भी part से चाहे हम इधर से काटें चाहे हम इधर से काटें इधर से काटें या इधर से काटें दो ही पार्ट्स में डिवाइड होगा तो उसको बोलते है रेडिली सिमेट्रिकल जैसे सिलन्ट रेटा और टीनो फोरा लेकिन हम अगर बाइलेटरल सिमेट्रिकल की बात करते हैं तो बाइ bilateral symmetry है एक hall से अगर किया तो दोनो part एक दूसरे से समान रूप से अलग हो जाएंगे तो इसको बोलते हैं bilateral symmetrical अब चुकि animal kingdom की हम बात कर रहे हैं ये तो हमने बात की की तीन प्रकार की symmetry है एक asymmetry, एक radial symmetry, और एक bilateral symmetry तो asymmetry में sponges वगर आते हैं, radial symmetry में silentrata tinofora को रखा गया है, और bilateral symmetry में हमारा platial mentis से caudata प्रकार के जो animal है caudates वगरा वो इसमें आते हैं अब चुकि हम ये बात करते हैं कि जो animal है मारा, उस animal में germinal ister है और वो germinal ister क्या है? दो प्रकार का है, इसका मतलब है बहुत सारे ऐसे animal है जो diploblastik होते हैं बहुत सारे ऐसे animal है जो triploblastik होते हैं बेटार diploblastik का मतलब ये है कि embryo के embryonic development के समय भुरून के embryonic development जो embryo का हुआ है तो उस embryo के embryonic development के समय जब केवल दो इस्तर बनती है और वो दो इस्तर क्या है? outer है हमारा ectoderm और inner है endoderm तो outer और inner ectoderm और endoderm तो उसको हम बोलते है diploblastic लेकिन triploblastic का मतलब क्या है कि embryonic development के समय बाहरी इस्तर हमारा ectoderm हो आंतरिक हमारा endoderm हो और वीज का इस्तर mesoderm का हो तो उसको बिटा बोलते है triploblastic तो हमारा जो germinal layer है उसके अधार पे दो प्रकार के animals को आपने इस इस तर के अधार पे रखा है एक diploblastic और एक triploblastic तो जैसे अगर हम देखे diploblastic की अगर बेटा बात करें तो आपने देखा है कि इस प्रकार से ये बेटा हमने आपको दिखाया है एक sponge है और उस sponge का नाम है leucosolinea चुकि leucosolinea एक simple प्रकार का sponge है और इसमें जो germinal layer होता है वो कैसा है diploblastic है diploblastic का मतलब होता है दुई स्तरी इसका मतलब है जो बाहरी हमारा जो लेयर आप देख रहे हो ये पिनैकोडर्म या पिनैकोशाइट्स के रूप में है और आंत्रिक लेयर जो है वो कोनोडर्म और या कोनोशाइट्स के रूप में है तो ये diploblastic है और एक साधारन सा स्पंज मैंने दिखाया ल्यूकोशोलिलिया इसका मतलब है कि इसका जब एंब्रियोनिक डिवलमेंट हुआ है तो उस एंब्रियोनिक डिवलमेंट के पश्चाग इसमें दो प्रिकार के केवाल इस्तर बने है pentoderm और endoderm इसका मतलब sponge में वही endoderm pinakoderm के रूप में है और endoderm konoderm के रूप में है तो ऐसे animal को हम क्या बोलते है diploblastic और इसका main example क्या आता है sponge वगारा इसका मतहलब है पोड़ी फेरा के जो जंतों है वो mostly क्या है diploblastic animal कहलाते है लेकिन एक इस्तर और होता है ट्रिप्लो ब्लास्टिक ट्रिप्लो ब्लास्टिक का मतलब है कि Embryonic Development के समय जब Ectoderm, Endoderm और Mesoderm भी बने जो Mesoderm है वो 20 का इस्तर है Ectoderm, Endoderm और Mesoderm ये तीनों इस्तर से कर बॉडी का निर्माण हो रहा तो इसको क्या बोलते है ट्रिप्लो ब्लास्टिक और ट्रिप्लो ब्लास्टिक में आपको बता है कि जो Cardate वगरा जो होते है हम सभी लोग क्या है ट्रिप्लो ब्लास्टिक है तो उसमें क्या तीन इस्तरों से हम लोग का सरी develop है इसलिए उसको बोलते हैं triploblastic तो जो हमारा germinal layer है ये दो रूपों में हमने बताया कि एक diploblastic और एक triploblastic diploblastic और triploblastic तो diploblastic और triploblastic का मतलब क्या है कि इसमें जो और भी animal sponge है या और animal है उससब diploblastic है और जो platyhelmanthese से अगर आगे चलेंगे कॉड़ डेटा वगरा में तो आप देखेंगे वो क्या है वो बेटा हमारे triploblastic कहलाते हैं तो ये हमारा germinal इस्तर होता है इसके बाद एक चीज और हम आपको बताएंगे कि ये जितने animal है उनमें एक body cavity होती है अंदर से और वो body cavity silomic इस्तर के आधार पे लगी है और आपको पता है कि जो body cavity का जो silomic इस्तर है उसके आधार पे animal तीन प्रकार के हैं एक a silomate है एक pseudo silomate है और एक silomate है a silomate का मतलब है जिसमें silom गुहा है नहीं silom की cavity है नहीं है उसको बोलते हैं a silomate pseudo silomate का मतलब है कि जिसमें body cavity के अंदर जो mesoderm की wall है वो mesoderm की wall lined नहीं है उसको वो scattered pouches के रूप में mesoderm की जो इस तरह है वो बनी हुई है उसको बोलते हैं pseudo silomate तो pseudo का मतलब जूटा silo मतलब गुहा तो जूटी वो गुहा है वो मिथ्या है वो pseudo है तो उसको बोलते है pseudo silomate और silomate का मतलब है कि उसमें well developed mesoderm की lining है और silom की गुहा बनी हुई है ऐसे animal को हम बोलते है silomate तो acilomate pseudo silomate और silomate इस आधार पे हमने यह आपको बताया कि silomate कि किस तर इसका क्या है अब आपको पता है कि जो भी animal है उसमें क्या है उसमें circulatory system भी है बेटा और जो circulatory system है वो दो प्रिकार से circulatory system है एक open type circulatory system एक close type circulatory system आपको बेटा बता दे open type का circulatory system का मतलब है ऐसा blood circulatory system जिसमें blood flow के लिए किसी प्रिकार की कोई आयट्रीज या किसी प्रकार की कोई कैपलरीज का नेटवर्क नहीं पाया जाता तो उसको हम बोलते हैं ओपन टाइप सर्कुलेट्री सिस्टम और इसका एक बहुत अच्छा एक्जामपल हम आपको बताएं आर्थो पोड़ा आर्थो पोड़ा में आप देखें पेरी प्लेन में भरा हुआ है और साइनस तीन प्रकार के हैं पेरी काडियल साइनस पेरी विसरल साइनस और पेरी नूरल साइनस तो ऐसा सर्कुलेट्री सिस्टम जिसमें ब्लड फ्लो के लिए किसी प्रकार का कोई नेटवर्क या कैपलरीज का जाल नहीं होता तो ऐसे सिस्टम को हम के जो भी एनिमल्स हैं इंसेक्ट हैं वो इसका मेन एक्जाम्पिल हैं लेकिन क्लोस टाइब ब्लड सरकुलेटिर सिस्टम का मतलब होता है ऐसा सरकुलेटिर सिस्टम जिसमें ब्लड फ्लो के लिए वेर डबल畑 केपरीज का नेटवर्क है आट्रीज वेन की पूरी नेटवर्क जाल फैला हुआ है उसी में ब्लड फ्लो कर रहा है तो ऐसे सर्कुलेटरिस सिस्टम को हम क्लोस टाइब सर्कुलेटरिस सिस्टम बेटा कहते हैं और आपको पता इसमें एनिलीडा है मोलस्का है, कॉडेटा है ऐसे प्रकार के एनिल आते हैं जिनमें क्लोस टाइब ब्लड सर्कुलेटरिस सिस्टम पाया जाता है तो दो प्रकार का सर्कुलेटरिस सिस्टम होता है एक ओपन टाइब और एक बेटा क्लोस टाइब इसके बाद बेटा हम लोग बात करेंगे कि इसका जो segmentation है चुकि animal kingdom में बहुत सारे animal आते हैं और animals में हम देखते हैं कि segmentation भी होता है एक होता है pseudo metameric segmentation और एक होता है metameric segmentation pseudo metameric segmentation का मतलब है आपको पता है pseudo means क्या होता है जूटा होता है और जूटा का मतलब क्या है कि इसमें जो segmentation है वो स्यूडो प्रकार का है वो segmentation well developed नहीं दिखाई पड़ता उसमें segmentation इस प्रकार से developed नहीं है उसके organ अंदर नहीं लगे हैं इस प्रकार से उसको हम बोलते हैं pseudo segmentation और इसका main example है बेटा tape worm आपको बता tape worm को बोलते हैं tinea solium तो tinea solium को अगर देखें तो उसमें तीन प्रकार के proglotid पाए जाते हैं और proglotid जो होता है एक immature proglotid होता है एक mature proglotid होता है और एक gravid proglotid होता है और बेटा जो mature proglotid है वही बात में बचेगा बाकी ये जो immature proglotid ये सब हमारे खतम हो जाते हैं डिके हो जाते हैं चुकि इसमें segmentation इसपस्ट नहीं होता तो ऐसे segmentation को हम pseudo metameric कहते हैं और इसका main example है tape worm इसके बाद एक segmentation होता है metameric segmentation metameric segmentation को बेटा बोलते हैं खंडी भवन इसका मतलब है इसमें well developed segmentation और आप महां आपको बताएं इसका main example है any leader में earthworm earthworm को अगर हम देखें जिसका जो logical name है fairy teama postuma अगर हम earthworm को देखें तो पूरा क्या है segmentation अंदर से बना हुआ है और इसका जो earthworm का 14, 15 और 16 segment होता है इसको बेटा kliteller region कहते हैं तो हर एक segment में एक-एक organ लगे होते हैं इसलिए उसको बोते है metameric segmentation खंडी भवन है सभी खंड में organ develop है तो इसका main example है any leader जिसमें earthworm को आपने रखा है ये तो हमने segmentation की आपको बात बताई अब आपको पता है कि ये जो भी animal kingdom मैं बता रहा हूँ ये अभी मैंने general animal kingdom की बात की है अब आज मैंने अपने इस बिटा lecture one में इतनी चीजें आपको बताई है कि इसके characteristic features क्या है इसका level of body organization क्या है इसका germinal layer क्या है इसमें silomic इस्तर कैसा होता है और किस प्रकार का body organization है open type, close type, blood circulated system क्या होते है और मुखरूब से इसमें जो segmentation है वो किस प्रकार का है ये मैंने आज अपने इस animal kingdom में lecture one में बिटा बात की है next lecture जो हमारा होगा lecture two में हम बात करेंगे अब अलग-अलग हमारा phylum आएगा phylum proto joa जिसमें आपने protista को include किया गया है और proto joa में कौन-कौन से animal है उसके characteristic features क्या है वहाँ से हम सुरू करेंगे तो proto joa से core data तक जितने भी animal है उसकी हम आप से detail discuss करेंगे with diagram, with example तो आज बिटा मैंने lecture one में ये बात किया है आप से अगला मेरा lecture two में होगा phylum proto joa बिटा तो students ये आप ध्यान से इसको हमारे video lecture को देखिए और हमारे Reliant Learning solution पे जाकर YouTube में link को subscribe करिए और like करिए बिटा वीडियो को share करिए जिससे हम जादर जागे आपको अच्छे सच्छे video provide कर सके तो okay बिटा, thanks